एक गांव में सात भाई रहते थे। छह भाई खेती बाड़ी का काम करते थे। सबसे बड़ा भाई बुद्धिमान तथा पढ़ा लिखा था। वह राज दरबार में नौकरी करता था। वह सवेरे सवेरे गर्म गर्म खाना खाकर नौकरी पर चला जाता था। सबसे छोटे भाई को बड़े भाई से ईर्ष्या हो गई। उसने अन्य भाइयों से कहा, बड़े भाई को दरबार में परिश्रम नहीं करना पड़ता, फिर भी उन्हें सबसे पहले ताज़ा खाना मिल जाता है। हम लोग खेतों में अधिक परिश्रम करते हैं और हमें ठंडा भोजन मिलता है। यह बर्दाश्त से बाहर की बात है। सभी भाइयों ने उसे समझाया, बड़े भाई का काम बड़ी बुद्धिमानी का है। छोटे भाई ने कहा, मुझे मालूम है कि उसका काम बड़ा नहीं, बड़े आराम का है। वह काम मैं भी कर सकता हूँ। कल मैं ही उसकी जगह पर काम पर जाऊँगा। पांचों भाइयों ने उसे समझाया कि देखा देखी करना ठीक नहीं है, लेकिन छोटे भाई ने नहीं माना। बड़े भाई को जब यह बात मालूम हुई तो उसने मुस्कुरा कर कहा, ठीक है, मैं कल नहीं जाऊंगा, दरबार में वही जाएगा। दूसरे दिन सवेरे ही वह गर्मा गर्म भोजन करके दरबार में पहुंचा और अपने भाई की कुर्सी पर अकड़ कर बैठ गया। इस नए आदमी को दरबार में देखकर राजा ने पूछा, वह कौन है? पुराना कर्मचारी कहाँ है? छोटे भाई ने कहा, आज भाई की जगह मैं यहाँ काम पर आया हूँ। राजा ने उससे प्रश्न किया, धनुष का एक ही तीर हिरन के पांव और कान में कैसे लग सकती है? छोटा भाई काफ़ी देर तक ऊपर नीचे देखता रहा। उसे कोई जवाब नहीं सूझ रहा था। उसने कोई जवाब नहीं दिया तो राजा ने आदेश दिया कि इस कुंद बुद्धि वाले आदमी को दिन भर एक पांव पर खड़ा रखा जाए। वह सारा दिन एक ही पांव पर खड़ा रहा। छुट्टी होने पर घर आया तो वह बहुत उदास था। लजाते लजाते उसने भाइयों से सारी बातें बता दी और कहा कि सचमुच दरबार का काम बहुत भारी होता है। भला बताइए, एक तीर से पैर और कान दोनों जगह कैसे हिरन को चोट लग सकती है? इसका उत्तर नहीं देने पर राजा ने मुझे सजा दे दी। बड़े भाई ने हंसकर कहा, केवल खाना खाने के लोभ से ही तुम्हें दंड भोगना पड़ा, कोई बड़ा सवाल तो था नहीं। जिस समय हिरन पैर से कान खुजलाता हो, उसी समय तीर मारने से पैर और कान दोनों जगह चोट आएगी। बड़े भाई की बात सुनकर छोटे भाई ने लज्जा से अपना सिर नीचा कर लिया।
कहानी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही कहानी सुनने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाइए।